नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो टू everyone. आप सबको मैं दिल से स्वागत करती हूँ आप सबके चैनल inspiring tarot 111 पर। सो, जैसे कि आप लोगों ने कम्युनिटी में अगर पोस्ट पढ़ा है तो आपको पता होगा कि लास्ट टाइम मैं मतलब कल वीडियो अपलोड करने वाली थी, बट, uh, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ रहे थे, कुछ, uh, एविल फोर्सेस की वजह से मैं नहीं कर पाई रिकॉर्डिंग। I don't know आप लोग ट्रस्ट करते हैं या नहीं इन सब चीज़ों में, लेकिन मैं इन्हीं सब चीज़ों के साथ काम करती हूँ, अच्छे एनर्जीज के साथ काम करती हूँ, लेकिन बीच-बीच में कुछ नेगेटिव एनर्जीज भी आते हैं जो हमें अच्छा काम करने से रोका जाता है। ठीक है, सो I hope कि आज सब कुछ सही तरह से हो जाए और मैं अच्छे से रिकॉर्डिंग कर सकूँ। मैं यहाँ पर आज की reading लेकर आई हूँ। अम, आपके माइंड में जो इंसान हर वक्त रहते हैं, मैक्सिमम टाइम जो इंसान आपके माइंड में रहते हैं, उस इंसान के नज़र में आप किस टाइप के इंसान हैं। ठीक है, उस पर्टिकुलर इंसान के नज़र में आप किस टाइप के इंसान हैं वो हम जानेंगे इस reading के ज़रिए। मैं चैनलिंग करूँगी, कार्ड्स भी निकालूंगी, लेकिन कम। यहाँ पर ऑप्शन वन में है आपके लिए ड्रैगन फ्रूट और ऑप्शन नंबर टू में है पेयर। ओके, वन में है ड्रैगन फ्रूट एंड टू में है पेयर। जो भी फ्रूट आपको अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे चूज कीजिए। टाइम स्टैम्प है pin comment and description box पर, आप चाहे तो वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। One and two. Hi option number one, तो चलिए देखते हैं जिन्होंने भी ड्रैगन फ्रूट को चूज़ किया है। Let's see. मेरे व्यूअर्स जिस इंसान के भी बारे में ज़्यादातर टाइम सोचते रहते हैं, उस इंसान के नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, प्लीज़ मुझे बताइएगा। In spirit guides, thank you. उन्हें आप बहुत ही काम, शांत और सुलझे हुए इंसान लगते हैं। आपके माइंड में जो भी इंसान है उस इंसान को लगता है कि आप बहुत ही शांत और सुलझे हुए इंसान हैं, हड़बड़ाहट में नहीं रहते हैं। आप कुछ भी काम करने से पहले आपको हड़बड़ाहट नहीं होता है, आप, अ, थोड़ा टाइम लेते हैं, धीरे-धीरे ही सही, लेकिन आप पीसफुली काम को कर लेते हैं। पीसफुली आप कोई भी डिसीजन ले सकते हैं, ऐसा उन्हें लगता है। और पीस मेकर मुझे सुनाई दे रहा है, उन्हें ऐसा लगता है कि आप एक पीस मेकर का काम करते हैं। जैसे कि दो जन अगर झगड़ा कर रहे हैं तो आप बीच में आग में घी डालने का काम नहीं करेंगे, आप क्या करेंगे, पानी का काम करेंगे, मीन्स शांत करने की कोशिश करेंगे, उन दोनों के लोगों के झगड़ों को, अ, सुलझाने की कोशिश करेंगे। तो एक पीस मेकर का वाइब्स इनको मिलता है, जो भी इंसान आपके माइंड में है उन्हें ऐसा लगता है। ठीक है, नेक्स्ट जो मैसेज आ रहा है वो है उन्हें आपसे एक बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी फील होता है, पॉजिटिव ऑरा।
आप इस बात को मानो या ना मानो, लेकिन उन्हें आपसे एक बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स मिलता है। वो आपसे बात करते हैं या फिर आपके फ़ोटोज़ या वीडियोज़ भी अगर देखते हैं तो उन्हें आपसे बहुत पॉजिटिव वाइब्स मिलता है। बहुत से लोग नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं, जिसके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं। बट uh, भले ही आप नो कॉन्टैक्ट जोन में हो, बट स्टिल उन्हें आपकी बातें, पुरानी बातें याद है। आपने जो भी उन्हें कहा था, चाहे वो ऑनलाइन कहा हो या ऑफलाइन कहा हो, उन्हें आपकी बातें याद है। मेमोरीज, आपके साथ जुड़ा हुआ मेमोरीज उन्हें याद है। और उन्हें ऐसा लगता है कि आपका मेमोरी भी काफ़ी शार्प है, आप बहुत सी बातों को बहुत अच्छे से याद रखते हो, भूलते नहीं हो आप इजीली, ऐसा उन्हें लगता है। जैसे कि अगर इस इंसान ने कुछ भी गलती किया था कभी किसी भी टाइम पर, अगर कुछ भी इन्होंने मिस्टेक किया था तो आप उसे भूले नहीं हो, आपको पता है कि कौन कौन से दिन किया था, डेट किया था, you know, या फिर किसी किसी को टाइमिंग भी याद हो सकता है कि हाँ शाम के वक्त बात करते वक्त तुमने ऐसा बोला था, समथिंग लाइक that. तो एक तो उन्हें ऐसा लगता है कि आपका माइंड काफ़ी, आपका मेमोरी काफ़ी शार्प है एंड ऑल्सो आपका माइंड भी काफ़ी शार्प है, ऐसा उन्हें लगता है। ये पर्टिकुलर इंसान आपको एक मेच्योर्ड इंसान के तौर पर देखते हैं, आपका एज चाहे जो भी हो मैटर नहीं करता है, बट उन्हें ऐसा लगता है कि आप इमोशनली बहुत ज़्यादा मेच्योर्ड है, किसी भी प्रॉब्लम का हल आप ढूंढ सकते हैं, ऐसा उन्हें लगता है। बट uh, उन्हें ऐसा ये भी लगता है कि कभी-कभार आप नेगेटिव बहुत ज़्यादा सोच लेते हैं, बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं, लोअर एनर्जी में आप कभी-कभार बहुत ज़्यादा टाइम रहते हैं। जैसे कि कुछ बात आपको खल गई और आपने नेगेटिव सोचना स्टार्ट किया और कई घंटे तक आप नेगेटिव ही सोचते रह गए, ऐसा उन्हें लगता है कि आप कभी-कभार कुछ ज़्यादा ही नेगेटिव सोच लेते हैं, उससे आप निकल नहीं पाते हैं। समहाउ आपकी जो भी शेडो एनर्जी है, उस शेडो एनर्जी से आप पूरी तरह से अब तक निकले नहीं हैं, ऐसा उन्हें लगता है। और बहुत कम लोगों के लिए एक मैसेज मुझे आ रहा है कि आप जिस पर्टिकुलर इंसान के लिए भी ये रीडिंग देख रहे हैं वो आपके फ्यूचर स्पाउस बनेंगे। I don't know कितनों के लिए ये मैसेज, लेकिन आ, किस किस के लिए है मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ बहुत कम लोगों के लिए है ये मैसेज। बाय the way सभी के लिए तो नहीं है, लेकिन आ, कुछ लोगों के लिए मैसेज है कि ये इंसान आपके फ्यूचर स्पाउस बनेंगे। और मुझे जो मैसेज आ रहा है कि ये इंसान आपका फ्यूचर स्पाउस बनना भी चाहते हैं, चाहे बोला हो या नहीं बोला हो, लेकिन ये बनना चाहते हैं। आ, उन्हें ऐसा फील होता है कि आपका intuition लेवल स्ट्रांग है, ठीक है, आपका intuition लेवल स्ट्रांग है, कहीं ना कहीं आपको पता होता है चीज़ों को लेकर के ये सही है या गलत है, आपको दस बार सोचना नहीं पड़ता है। कुछ भी काम करने से पहले आपको बहुत बार सोचना नहीं पड़ता है, आपको पता होता है कि सही क्या है गलत क्या है। डिसीजन लेने में आप ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं, ऐसा उन्हें लगता है। उन्हें कभी-कभी ये ऐसा भी फील होता है कि आप उन्हें बहुत अच्छे से जान जाते हैं, आप उन्हें बहुत अच्छे से समझ पाते हैं, उनकी अनकही बातें भी आप समझ जाते हैं, आप पढ़ लेते हैं, उनका माइंड मानो आप पढ़ लेते हैं, ऐसा उन्हें लगता है।
Thank you. एक और मैसेज मुझे मिल रहा है कि ये इंसान कभी कभार आपसे रिलेटेड tarot reading भी देखते हैं। ये मैसेज भी सभी के साथ रेजोनेट नहीं करेगा, मगर हाँ कई सारे लोगों के साथ ये रेजोनेट करेगा कि आप जिस पर्टिकुलर इंसान के लिए रीडिंग देख रहे हैं, ये इंसान भी आपसे रिलेटेड tarot reading देखते हैं, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं वो भी ऐसे देखते हैं। ओके, हम्म, मुझे अल्फ़ाबेट ए नज़र आ रहा है, या तो आपके नाम का फर्स्ट लेटर ए है या फिर इस पर्टिकुलर इंसान का नाम का फर्स्ट लेटर ए है। ओके, और कोई मैसेज? ये इंसान मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोचते हैं, मेरे उनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, प्लीज़ मुझे बताइए। कभी कभार आपकी एनर्जी इन्हें स्टक कर देते हैं, आपकी एनर्जी कभी कभार कभार इनको स्टक कर देते हैं। आ, आपकी लोअर एनर्जी, जैसे कि आप लो एनर्जी में हैं इस वक्त, ठीक है, आप लो एनर्जी में रहकर उनके बारे में कुछ ना कुछ सोचने लग गए या किसी और के बारे में ही आप कुछ गलत सोचने लग गए, बुरा भला जो भी है, आप सैडनेस में हैं, गुस्से में हैं, इस टाइप की जो एनर्जीज होते हैं वो लो में होता है, ठीक है ना। तो आपकी यही लो एनर्जी कहीं ना कहीं उसे वो इंसान फील कर पाते हैं। जैसे कि आप अभी सैड हैं, बहुत उदास हैं, दुखी हैं, रो रहे हैं बहुत टाइम, अगर नहीं भी रो रहे हैं तो भी आप दुखी हैं, बहुत सैड एनर्जी में हैं, या फिर आप किसी के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं, भड़क रहे हैं, या फिर खुद के ऊपर ही बहुत गुस्सा कर रहे हैं, तो ये जो फ्रिक्वेंसी होते हैं ये बहुत लोअर फ्रिक्वेंसी होता है। और मुझे जो यह मैसेज आ रहा है कि इस इंसान तक वो फ्रीक्वेंसी पहुंच जाता है, कहीं ना कहीं पहुंच जाता है। आप अगर लो एनर्जी में रहते हैं तो आपकी ये लो एनर्जी वो पिक कर लेते हैं और उस वक्त उन्हें बहुत स्टक महसूस होता है, उन्हें उस वक्त गुस्सा भी आता है आपके ऊपर कि मैं क्यों इनका ये लो एनर्जी रिसीव कर रही हूँ या कर रहा हूँ। हालांकि ये मैसेज सभी के लिए नहीं है, अगेन हर कोई हर किसी का एनर्जी पिक नहीं करता है, स्पेशली डिस्टेंस में रहते वक्त। ओके, कुछ ही लोग कर पाते हैं डिस्टेंस में रहते वक्त, अदरवाइज आसपास होने से बहुत से लोग रिसीव कर पाते हैं एनर्जी। आ, उन्हें आप कभी कभार बहुत मासूम भी लगते हैं, ठीक है, आपकी मासूमियत, उन्हें ऐसा लगता है कि आप चाहे कितना भी स्मार्ट हो, इंटेलिजेंट हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर एक मासूमियत भी है, एक इनोसेंस नेचर आपके अंदर है और उन्हें आपकी ये इनोसेंट नेचर बहुत पसंद है, आपकी मासूमियत उन्हें बहुत अच्छा लगता है, आपका स्माइल इन्हें बहुत अच्छा लगता है, डिसेंट लगते हैं आप उन्हें। ओके, उन्हें ऐसा लगता है कि आप एक बहुत ही डिसेंट इंसान हैं। ओके, ये कुछ मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं, लेट्स सी, मैं यहाँ से भी देखती हूँ ये पर्टिकुलर इंसान मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या फील करते हैं, क्या सोचते हैं, इनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, इस पर्टिकुलर इंसान के नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, प्लीज़ मुझे बताइए। Thank you. रोमांटिक, उन्हें ऐसा लगता है कि आप रोमांटिक इंसान हैं, फैंटेसाइज करते हैं, एक तो मुझे ये मैसेज आ रहा है। Okay, fourth house, nice, very nice.
ये इंसान आपके लिए इमोशनली बहुत ज़्यादा फील करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आप एक ऐसे इंसान हैं जो बिल्कुल फैमिली ओरिएंटेड इंसान है। ओके, फैमिली ओरिएंटेड इंसान है, आप घर परिवार अच्छे से संभाल सकते हैं और संभाव, जैसे कि मैंने बोला था कि वो आपसे शादी भी करना चाहते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि आपके अंदर वो गुण है कि आप अच्छे से एक मैरिड लाइफ को संभाल सकते हैं, फैमिली कर सकते हैं और उन्हें आपके साथ एक कंफर्टेबल फील होता है, कंफर्ट जोन वो फील करते हैं, अपनापन फील होता है। इस पर्टिकुलर इंसान को आपको लेकर एक और मैसेज मुझे मिल रहा है। उन्हें ऐसा लगता है कि आपको वो प्यार नहीं मिला आपके घर वालों से जो आप डिज़र्व करते हैं। ओके, इन्हें ऐसा लगता है कि आपको वो प्यार नहीं मिला आपको अपने घर वालों से जो आप डिज़र्व करते हैं और कहीं ना कहीं ये इंसान वो प्यार आपको देना चाहते हैं जो आप डिज़र्व करते हैं। नॉस्टैल्जिया फील करते हैं ये इंसान आपको लेकर। उन्हें ऐसा फील होता है कि आप अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा दबाने की कोशिश करते हैं, रिवील नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा हाइड करने की कोशिश करते हैं। उन्हें ये पता है कि आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, हार्ड वर्क से आप गुजर रहे हैं, हार्ड वर्क आपको करना पड़ता है, बट समहाउ इस इंसान को फेथ है आपके ऊपर कि आप अपने डेस्टिनी तक ज़रूर पहुंचेंगे, आपके जो भी गोल्स हैं, आपके जो भी ड्रीम्स हैं, आप उसे ज़रूर फुलफिल कर पाएंगे, ऐसा इन्हें लगता है। आ, मुझे एक और मैसेज मिल रहा है इस पर्टिकुलर इंसान से। इनके नज़र में उन्हें ऐसा लगता है कि आ, आपको चीज़ें को आप चीज़ आपको आपके आसपास जो भी हो रहा है उन चीज़ों को काफ़ी गहराई से देखने की और समझने की ज़रूरत है, ध्यान से देखने की और समझने की ज़रूरत है। ये मैसेज है, मतलब ऐसा नहीं कि वो आपको लेकर ऐसा फील कर रहे हैं या समथिंग लाइक that, आपके बारे में ऐसा सोचते हैं, नहीं। ये पर्टिकुलर मुझे मैसेज ऐसा रिसीव हो रहा है कि वो आपको मानो कहना चाहते हैं कि आप एक बार गौर कीजिए आपके साथ जो भी हो रहा है या आपके आसपास जो कुछ भी हो रहा है उसे एक बार गौर कीजिए, ध्यान से देखिए, जैसे कि आपको कुछ पता चलेगा अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपका intuition मानो आपका साथ देगा, ऐसा वो कहना चाहते हैं आपसे। ओके, ऑप्शन नंबर वन, सो ये रही आपकी रीडिंग। अगर कुछ भी आपके साथ रेजोनेट कर रहा है, क्या अगर आप वाकई में ऐसे इंसान हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Personal reading के लिए आप लोग मुझे ईमेल कर सकते हैं। बाय। हाय ऑप्शन नंबर टू, अगर आप लोगों ने इस पेयर को चूज़ किया है तो ये reading आपके लिए है। Let's see, आप इस वक्त जिस इंसान के भी बारे में सोच रहे हैं उस इंसान की नज़र में आप कैसे इंसान हैं। फॉर ऑप्शन नंबर टू प्लीज़ मुझे बताइएगा in spirit guys, thank you. Okay, उन्हें आपके साथ एक सोल कनेक्शन फील होता है। आप जिसके लिए भी रीडिंग देख रहे हैं, इस पर्टिकुलर इंसान को आपके साथ आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग सोल कनेक्शन फील होता है। आ, इस थ्री डी के जो रिलेशनशिप्स होते हैं उससे कहीं ऊपर उन्हें ऐसा फील होता है, बियॉन्ड।
इस दुनिया से पार, बहुत दूर, अदर रेलम में जाना, कनेक्ट होना, you know, वैसा वाला वाइब्स मुझे यहाँ पर मिल रहा है। मेरे व्यूअर्स जिस इंसान के भी बारे में सोच रहे हैं वो इंसान मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोच रखते हैं, उनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, प्लीज़ मुझे बताइए। उन्हें ऐसा लगता है कि आप थोड़े से रूड, थोड़े रफ एंड टफ टाइप के इंसान हैं, आप इमोशनली उतने अवेलेबल नहीं होते हैं, ऐसा इन्हें लगता है। और आपके लिए सोसाइटी का जो एक पोजीशन होता है वो बहुत मैटर करता है, ऐसा उन्हें लगता है। ओके, सोसाइटी में जो एक पर्टिकुलर, uh, इमेज होते हैं लोगों का, आप क्या जॉब कर रहे हैं, क्या बिजनेस कर रहे हैं, उससे रिलेटेड जो भी इमेज होता है ना, इन्हें लगता है कि आपको इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा आपके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है कि हाँ मुझे ये पोजीशन चाहिए, मुझे ऐसा, अ, मुकाम चाहिए। उन्हें ऐसा लगता है कि आपके लिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, इन्हें ऐसा भी लगता है कि आप डे ड्रीमिंग बहुत करते हैं, ख़यालों की दुनिया में आप बहुत ज़्यादा रहते हैं। और, अ, आपको ऐसा भी लगता है कि जो प्रॉब्लम्स हैं आपके लाइफ के, जो ऑब्स्टिकल्स हैं वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इस पर्टिकुलर इंसान की नज़र से अगर आप देखोगे तो उन्हें उतना नहीं है। ओके, अ, इस पर्टिकुलर इंसान को ऐसा लगता है कि आप अपने प्रॉब्लम्स को बहुत बड़ा प्रॉब्लम के तौर पर देखते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, ऐसा उनका कहना है। ठीक है, इस इंसान का ऐसा कहना है। हम्म। अ, इनको आपके ड्रेसिंग सेंस काफ़ी अच्छे लगते हैं। मुझे एक और मैसेज आ रहा है इस इंसान की तरफ से, आप इजीली चीज़ों को जाने देते हैं, अ, चीज़ों को मीन्स I mean किसी भी किस्म के कनेक्शन को। इन्हें ऐसा लगता है, इस पर्टिकुलर इंसान को ऐसा लगता है कि आप इजीली let go कर देते हैं, या फिर यूँ कहें कि ठीक है तुम्हें जाना है, ओके फाइन तुम जाओ, आप रोकोगे नहीं, ऐसा इन्हें लगता है। आ, इनको एक और मैसेज मिल रहा है कि I don't know किसके साथ रेजोनेट करेगा। इन्हें ऐसा लग रहा है जैसे कि आपने इनको टेकन फॉर ग्रांटेड लिया है। ओके, आपने इनको टेकन फॉर ग्रांटेड लिया है, आपने इनको इतना सीरियसली लिया नहीं है, ऐसा उन्हें लगता है। इन्हें ऐसा लगता है कि आप दिमाग से बहुत ज़्यादा सोचते हैं, मतलब दिल का इस्तेमाल कम करते हैं, दिमाग का इस्तेमाल आप ज़्यादा करते हैं। Thank you. इन्हें आपकी फिजिकल फिटनेस भी बहुत पसंद है। ओके, कुछ सिमिलरिटीज़ हैं आप दोनों के बीच। ये इंसान आपके साथ हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्जेशन करना चाहते हैं, क्लियर कट कम्युनिकेट करना चाहते हैं।
Okay, hmm, thank you. इनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, प्लीज़ मुझे बताइएगा। इनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं। इन्हें आप काफ़ी अबंडेंट लगते हो, abundant, specially money wise. Okay, money wise आपके पास काफ़ी पैसे हैं, काफ़ी सेविंग्स हैं, इन्हें ऐसा लगता है। चाहे आपके पास हो या ना हो, लेकिन इनके नज़र से ऐसा लगता है कि आप रिच हैं, आपके पास पैसे बहुत हैं। ओके, um, आप काफ़ी हद तक सक्सेसफुल हो, ऐसा इन्हें लगता है। आपने काफ़ी हद तक अपने लाइफ में, मटेरियल वर्ल्ड में बहुत कुछ गेन किया है, काफ़ी हद तक गेन किया है आपने, ऐसा इन्हें लगता है, फील होता है इन्हें। बट आप दिखाते नहीं हो। हम्म, इन्हें आपको लेकर एक और फील होता है, वो है आप कितना भी सख्त, रूड, रफ वे में क्यों ना बिहेव करें, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर एक स्ट्रॉन्ग इमोशंस है। ओके, मतलब आप जैसे दिखाते हो बाहर से, आप वैसे हो नहीं। अगर आप बाहर से दिखाते हो कि आप स्ट्रॉन्ग हैं बहुत ज़्यादा मेंटली, इमोशनली, आप बिल्कुल भी इमोशनली फील नहीं करते हैं, बहुत कम रोते हैं, बहुत कम इमोशनल होते हैं, अगर आप ऐसा दिखाते हैं तो इन्हें ऐसा लगता है कि आप भले ही ऐसा दिखाते हैं, लेकिन डीप डाउन कहीं ना कहीं आप भी इमोशनल होते हैं, आप भी रोते हैं, आपके अंदर भी फीलिंग्स है। इन्हें डीप डाउन ये चीज़ फील होता है आपसे। आपके साथ एक फ्रेंडली वाइब्स मिलता है इनको। इन्हें ऐसा लगता है कि आप, आपका एक दूसरा साइड भी है, कहीं ना कहीं एक डुअल फेस है आपके, आपका डुअल फेस है। एक फेस है दिखाने का लोगों के सामने का आप बहुत स्ट्रांग है, बोल्ड है, थोड़े से रूड है, रफ है, बट आपका जो अदर फेस है वो डिफरेंट है, वो काफ़ी अलग है, वो काफ़ी फ्रेंडली है, काफ़ी लाइफ को एंजॉय करने वाला एनर्जी है, बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही वाइब्रेंट है, कलरफुल है, मन मौला टाइप का। ओके, दूसरा आपका ऐसा फेस है, ऐसा इन्हें लगता है। लेट्स सी, कार्ड से मैं देखती हूँ ये इंसान मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोचते हैं, उनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, ये जो भी पर्टिकुलर इंसान है इनके नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं, मेरे व्यूअर्स जिसके भी बारे में सोच रहे हैं वो इंसान, उस इंसान के नज़र में मेरे व्यूअर्स कैसे इंसान हैं। थैंक यू। इन, इन्हें आपकी बातें करने का तरीका इनको बहुत पसंद है, आपका बात करने का तरीका, आपकी वॉइस इन्हें बहुत अच्छा लगता है, इन्हें अच्छा लगता है और उन्हें ऐसा लगता है कि आप काफ़ी अच्छे से कम्युनिकेट कर पाते हैं हर किसी से, भले ही कम बोले लेकिन अच्छे बोलते हैं, ऐसा इन्हें लगता है। वो नेपच्यून। ओके, आ, इनके साथ इनका मतलब ऐसा है कि इन्हें समहाउ ऐसा लगता है कि आपका और इनका, आपके और इनके बीच डिफरेंसेस भी है, काफ़ी कुछ, काफ़ी कुछ डिफरेंसेस भी हैं और इन्हें इस बात का डर लगता है कि कहीं हम दोनों के बीच झगड़ा ना हो जाए उन डिफरेंसेस के वजह से। पास में हो सकता है कि झगड़ा हुआ हो आप दोनों के बीच और इन्हें डर है कि कहीं फिर से झगड़ा ना हो जाए इन डिफरेंसेस के वजह से। और इन्हें ऐसा लगता है कि आप अपने चारों तरफ एक बहुत ही प्रोटेक्शन शील्ड बनाकर रखते हैं कि कोई भी आपको हर्ट नहीं कर सकता है। That's why, that's why, right, that's why ये चीज़ आ रहा था कि आपकी डुअल फेस है, आप सामने से दिखाते हैं आप रूड एंड रफ है, लेकिन अंदर से आप काफ़ी सॉफ्ट हैं, अंदर से आप इमोशनल है। क्योंकि जब कोई इंसान ये दिखा देता है कि वो इमोशनल है, सॉफ्ट हार्टेड है, तो बहुत से लोग फ़ायदा उठाते हैं और उनका हर्ट करते हैं, राइट। इस वजह से कई सारे लोग दिखाते नहीं हैं कि वो इमोशनल है, वो भी फील करते हैं वो इमोशनली बहुत ज़्यादा, वो दिखाते नहीं हैं। और इस पर्टिकुलर इंसान को भी यही चीज़ फील होता है आपको लेकर कि आप अंदर से बहुत ही सॉफ्ट हैं, बिल्कुल कोकोनट की तरह, बाहर से सॉफ्ट, सॉरी बाहर से सख्त और अंदर से सॉफ्ट, फुल ऑन इमोशन से भरा हुआ। आ, ये आपको लेकर कभी कभार बहुत कंफ्यूज भी हो जाती है, समझ नहीं पाते आपकी ट्रू कैरेक्टर को कि आप एक्चुअल में क्या है, क्योंकि इन्हें कभी कभार आपके सॉफ्ट साइड भी दिखा है और कभी और कभी कभार नहीं, ज़्यादातर टाइम इनको आपका हार्ड साइड भी दिखा है, you know rude, rough, tough, वो साइड इन्हें ज़्यादा दिखने को मिलता है और आपके सॉफ्ट साइड इन्हें बहुत कम दिखने को मिलता है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं ये इंसान थोड़े से कंफ्यूज भी हो, कंफ्यूज भी हो जाते हैं आपको लेकर कि आप एक्चुअल में कैसे इंसान हैं। आ, सच कहें तो ये इंसान आपको उतना फुल्ली नहीं जान पाए हैं कि आप कैसे इंसान हैं। कहीं ना कहीं ये इंसान अभी भी कन्फ्यूजन में है, ये अभी भी ठीक से नहीं जान पाए हैं कि आप कैसे इंसान हैं, वो आपको समझ नहीं पाए हैं पूरी तरह से। लेकिन हाँ, इन्हें इतना ज़रूर पता है कि आप एक स्ट्रॉन्ग पर्सन हैं, आपकी पर्सनैलिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, इन्हें आपकी पर्सनैलिटी बहुत पसंद है। जिस हिसाब से आप तैयार होते हैं, जिस हिसाब से आप बात करते हैं, खुद को प्रेजेंट करते हैं, वो उन्हें बहुत अच्छा लगता है, बहुत अट्रैक्ट करते हैं। और कम्युनिकेशन स्किल, या उन्हें ऐसा लगता है कि आप दूसरों को बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर सकते हैं, कम्युनिकेट अच्छे से कर सकते हैं, जिससे सामने वाले की कन्फ्यूजन दूर हो। और एक मैसेज मुझे यहाँ पर आ रहा है, वो आपके साथ इसलिए भी कम्युनिकेट करना चाहता है ताकि इनके माइंड में जो भी आपसे रिलेटेड कन्फ्यूजन है वो दूर हो सके, और अगर आपके माइंड में इनसे रिलेटेड, रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन है वो दूर हो सके। ओके, ऑप्शन नंबर टू, सो ये रही आपकी रीडिंग। कमेंट करके बताइएगा कि क्या वाकई में आप ऐसे ही इंसान हैं जैसे कि ये इंसान आपके बारे में सोचते हैं। और अगर रीडिंग अच्छा लगा तो भी कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। Okay, bye.